बिसमे लाइरवानी रहीम असलावलेकूम वीवर्स कैसे हैं अप लोग मैं हो शबाना और आज मैं बनाने जा रही हूँ अपनी किचन में मसालेदार दही बड़े तो फिर सल ये बनाना शुरू करते हैं दही बड़े बनाने की फर्माइस मेरे एक वीवर्स भाई ने की है जो कनेड़ा रहते हैं उन्होंने मुझसे कहा है कि मैं दही बड़ा कैसे बनाती हूँ उन्हें बताऊं तो मैं ये वीडियो खासकर उनके लिए अपलोड कर रही हूँ तो देखें ये मेरे पास दो तरह की की दाले है एक मुंग की दाल है और एक उड़त की दाल है मैंने इन्हें 6 घंटे से भीगो कर रखा हुआ था अब इसका पानी निकाल लेंगे और मिक्सर ग्राइडर के अंदर डाल कर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे तो देखें पेस्ट मैने बना लिए है अब इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेट लेंगे तो इसे तीन मिनट फेटने के बाद अब इसके अंदर हाफ टेबल स्पून जीरा दो पिंच मीठा सोडा और हाफ टेबल स्पून नमक डाल कर इसे फिर से दो से तीन मिनट तक फेट लेंगे आप इसके अंदर 1 टेबल स्पून ग्रीन चिली पेस्ट भी डाल सकते हैं इसे फेटना बहुत जरूरी है तब ही बड़े हमारे स्पंजी बनेंगे बैटर हमारा अच्छे से फिटा है कि नहीं इसे जाचने के लिए थोड़ा सा बैटर लेंगे और ठंडे पानी के अंदर डाल देंगे जब यह उपर तैरने लाएगा तो समझे की बैटर के अंदर एर अच्छे से डेवलेप हो गया है और यह परफेक्ट है और मैंने ओयल को गरम होने के लिए रख दिया था तो हाथ में पहले पानी लगा है और फिर छोटे छोटे बड़े बना लें तो आप इसे इस्पून से या अपने हाथ से भी बना सकते हैं तो बड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं अब इन्हें बाहा निकाल लेंगे और बचे हुए बैटर से फिर से बड़े बना लेंगे तो सारे बड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं अब इन्हें बाहा निकाल लेंगे और अब सारे बड़ो को एक साथ ओयल के अंदर डालकर दुबारा से फ्राइ करेंगे इसका रिजन यह है कि जब हम इसे पानी के अंदर डालेंगे और निचोडेंगे तो यह फटेगा नहीं अंदर से यह सौफ्ट ही रहेगा और उपर से थोड़ा सा क्रंची होने के वज़ा से यह फटेगा नहीं तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे और फिर इसे निकाल का ठंडे पानी के अंदर डाल देंगे और 10 मिनट तक इसे ठंडे पानी में डिप रहने देंगे और यह मेरे पास 400 ग्राम होमेट दई है इसके अंदर मैंने 2 टेबल स्पून शूगर डाल कर अच्छे से फेंट लिया है आप चाहें तो इसके अंदर नमक या काला नमक भी डाल सकते हैं अब बड़ो को अपने हथेलियों से दबा कर इसका पानी निकाल देंगे और एक सर्विंग प्लेट में डख देंगे उपर से दही डालेंगे हरी चटनी डालेंगे अपने टेस्ट के कोडिंग और आप खजूर और इमली की कट्टी मिठी चटनी डालेंगे इसे मैंने घर में ही बनाया है थोड़ा सा चाट मसाला, कुटा भूना जीरा पाउडर और रेट चिली पाउडर स्प्रिंकल करेंगे हरा धनिया डालकर इसे सर्फ करेंगे तो दही बड़े और दही भले हमारे माशाला बिल्कुल तयार हैं और ये बहुत ही मज़े के बने हैं आप ज़रूर ट्राइ कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे लेटिस वीडियो देखने के लिए बिल आइकन को ज़रूर दबाएं, अल्ला हाफीज